जिहां देखें, बैंगलोर भारत का सिलिकॉन सिटी माना जाता है और बैंगलोर वो शेहर है जो ग्लोबल मैप पर IT के लिए जाना जाता है और अब ये बैंगलोर शेहर से जो IT इंडस्टी की ग्रोथ हुई अब इसको बैंगलोर से बाहर लाने की कोशिश है और यही बज़र है कि इसे अब माइसोर, मैंगलोर, हुबली, बेलगाम और धारवाज जिसे टीर 2 सिटीज में IT इंडेस्टीज की ग्रोथ के लिए सेसिलिटीज तयार की जा रही है और विश्बस धर पर देखा जाए तो बैंगलोर, जी ट्वेंटी में भी बैंगलोर डेस्टीनेशन है जहां से कई डेलिट बैंगलोर के IT हब का, IT हब और इंडियन इंस्टीट आफ साइंस रिसर्ट इंस्टीट आते हैं और यहां पर यहां के जो सक्से स्टोरीज हैं उसे देखना चाहते हैं हमने देखा बैंगलोर में इतने भी ट्वेंटी मीट हुए हैं यहां पर तमाम डेलिगेश जो है इंडियन इंस्टीट आफ साइंस के सक्से स्टोरीज देखना चाहते रहें जो patent Indian Institute of Science ने तयार किये उने देखना चाहते रहे और ये infosys जैसे world class global giant जो IT company है वहां का दोरा किया तो पैंगलोर सिलिकॉन city of India तो है ही और अब यही वज़े है कि इस शहर को शहर पर दबाव बढ़ गया इंफ्रास्ट्रक्टर का दबाव बढ़ने के चलते हैं अब tier 2 cities जो हैं यहां पर industries growth के लिए corridors बनाया जा रहे हैं facilities तयार की जा रही है और national highway authority of India का भी एक प्लान है कि जो express highway के जो दोलो साइट में जमीन है और national highway authority of India जो है complexes बनाएगी educational complexes बनाने के लिए जगा जेगी एक राजय सरकार को इस शेत्री में इंडिस्ट्री कोरिडॉर बनाने के लिए जगा दी जाएगी तो यह तमाम तीजर सड़क के साथ जुड़ी है connectivity एक एहम प्रिज है इस पूरे development के लिए इकनामिक ग्रोथ के लिए और अब इस शहर में जो development अब उन तमाम शहरों में जो इस शोटे शहर है इस सड़क के लिए जहां पर भी development और ग्रोथ के लिए काफी स्कोप बढ़ाया जा सकता है तो यहीं वज़े है कि एक एस्प्रिस है अगर एक शहर के दो शहरों के जोगता है तो उसके बीच ता जो राश्ता होता है उसके हर एक पड़ाव और इक पड़ झाल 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 इंडिया का दूआ है तो धाल मुझक मैं के दिए जाज़े है तो यहां पर इगे हुए है और तमाम लोग उनका स्वागत कर दो तक करनाचक की जो पोकात है तांस कुल्चर है उससा बजर्शन यहां पर देखा जा सकता है जिसे कि मैंने बचाया मंटिया के लोग अध्या पारिवारिक वाल्यू से जुड़े होते हैं तो प्रधान मंत्री को अपने महमान की तरहा उनका स्वागत कर रहे हैं और पूरी महमान नवाजी में कोई कसर नहीं छोड़ी है इसके पहले हम देख सकते हैं बेहट खुबसूरत तरीके से यहां पर मांगा के जो लोग है वो अभिवादन कर रहे हैं तो धानिंसी का स्वागत कर रहे हैं आईशा लगातार बता रहे हैं हमारे सम्मादा था कि कैसे बेहट असरों सहज लोग हैं अपनी संस्रुती से जुड़े हुए अपने जड़ों से जुड़े हुए और जब करनाटा की लोग घीत और संधीत के साथ यहां पर प्रधानमंसी का स्वागत किया जा रहा है उनका अपने वादन किया जा रहा है इसके पहले हमने दिखा एक ऐसे रोट्चो के दौरान भी बहत गर्म जोशी के साथ बहत उत्सा के साथ सारों की संख्या में लोग क जगा पर और यही वज़ा है कि बहर गर्म जोशी के साथ लोग संस्कुती के रंगों के साथ लोग घीत संगीत के साथ धोड़ के नगारों के साथ इसकी थाप के साथ प्रधानमंसी का स्वागत किया जा रहा है और प्रधानमंसी ही उतनी खुशी के साथ जूश के साथ इस अभिवादन को स्पिकार कर रहे हैं और उनके संगीत और उनकी संस्कुती का सम्मान कर रहे हैं लगभग 16,000 करोड रुपे की परियोजनाओं का लोकारपन और शलान्यास करने जा रहे हैं प्रधामिंशी आज करनाटक के मांडिया और हुद्री धारवार के दौरे पर हैं बहत मतुकून ये दौरा है जहां इस पूरे अलाके के लोगों की जन्दगी में एक बड़ा बदलाब बुलाने वाला है साथी साथ उगले वहाँ चुनाव हैं तो प्रधानमंशी के वहाँ मौजूद की वहाँ हाजपा कारे करताओं को भी एक अलगी जोश के साथ भर रही है आईशान कह सकते हैं कि इस वक्त जो भारत है वो वरल्ल मैप पर एक बेहत उत्रमुक पोजिशन पर आ गया है पुरा विश्व में इस वक्त सभी की निगाहें भारत पर टिकीवी हैं कैसे करोना के बाद की स्थिती से जो उपन स्थिती है उसमें एक सिलूशन प्रोवाइडर के तौर पर यहां भारत उटतावा नजर आ रहा है यह कुछ दिर पहले रोट शो की तरस्वीरे हैं हमने देखा कितने जोश के साथ रोट शो के दौरान प्रधान मंत्री का स्वागत किया गया दूर दूर से लोग पहुँचे प्रधान मंत्री का स्वागत करने के लिए जैकारे लगाते हुए प्रधान मंत्री पर फूलों की बारिश करते हुए और प्रधान मंत्री भी उनकी अभिवादन को स्वेकार करते हुए और उन पर भी फूल बरसाते हुए मौसम भी वहाँ गरम रहता है लेकिन इतनी धूप में और गर्मी की बावजूद हम देख सकते हैं कि बड़ी संख्या में लोग पहुंचे हैं किसान अपना गुर्ड लेकर पहुंचे हैं किसान अपना गुर्ड लेकर पहुंचे हैं उनका अभिवादन करने के लिए उन्हें शुक्रिया अदा करने के लिए चुक्कि कुछ समय पहले तस्वीर कुछ और होती थी तस्वीर होती थी जब किसान किसान प्रदर्शन कर रहे हैं लेकिन अब किसान यहाँ पर फूल लेकर स्पाकत कर रहे है प्रदानमंसी का आईशा कैसे एक विभिन अक्षेत्रों में भारत की प्रगती है उसकी बानगी हम लगातार यहां पर देख रहे हैं आज वेस्टन टेक्नोलोजी की कंजीमर की तौर पर नहीं बलकि टेक्नोलोजी जिनेरेटर की तौर पर भारत की पहचान हो रहे हैं कैसे आप देखती हैं कि यह तमाम योजनाएं हैं यह ना सिर्फ पंक्ती में खड़े आखरी व्यक्ति को एक सम्मान जनक जीवन दीने का एक होसला बढ़ाने का उन्हें मौका दे रही है उन्हें अफसर दे रही है साथी साथ वर्ल्ड मैट पर भारत की जो पुजीशन है उसे और भी जादा मजबूत कर रही है जी है बिलकुँ सही कहा जाया आपने ये बात सामने नजर आती है जब भारत की अध्यक्षिता में जो मीटिंग हो रही है अलग अलग शेहरों में ये साफ तस्वीर जो है जीवन देशों के सामने भी नजर आती है और जब इस जीवनेटी बैठक में डेलिगेज्ज भारत की अंतमाम फ्लाच्शिप स्कीम के बारे में बात करते है उससे जानने की कोशिश करते हैं खासकर अ कुछ लो इंकम नेशेंस वो चाहते हैं कि भारत से जो लोगों के लिए फ्लाक्षिस स्कीम्स तयार की है, वेलफे स्कीम्स तयार की, ये उनके देश में उन्हें डुप्लिकेट करने में भारत मदद करें, तो ये एक उधारन बनता है कि कैसे प्रधान मंत्री नरिंद्र मोदी ने अपने नेत्रत्व में इन तमाम योजनाओं क को उस दिशा में तयार किया है, जिस तरह से देश का हर एक शक्स को तक उसके लाब मिलें, तो ये जो योजनाओं हैं, विदेशी जो दूसरे कंट्रीज हैं, जो लोग इंकम नेशन हैं, वो चाहते हैं कि अपने देशों में अपने देश में इस तरह से बेस्ट प्राक्ट प्राइशन शेतर हो, इंधन शेतर हो, या फिर अलग अलग फिनांस शेतर हो, इन तमाम शेतर में जी ट्वेंटी के मंच पर भारत ने अपनी तरफ से फ्लाक्शिप टीम्स टेकनोलोजी के साथ कैसे विकास की योजनाओं को अलजाम दिया दर सकता है, ये प्रदरशित किय और खास बात पैंडमिक के दोरान भारत ने जो प्रदान मंतरी नरिंदर मोदी ने जो वैक्सिन डिप्लोमेसी शुरू की थी, ये हर जी ट्वेंटी के मंच पर नजर आता है, और हर देश इस बात को अक्नॉलेज करता है, कि ये जो है जिस तरह से वैक्सिन डिप्लोमेसी प्रदान मंतरी ने शुरू किया था, इसके लिए कई देश भारत के तरफ आभार प्रकट करते हैं, और भारत ने उस दोरान जो टेक्नॉलोटी का उप्योग किया, वाक्सिन के लिए हो, या फिर करोना डिटेक्शन के लिए हो, टेक्नॉलोजी का जो भरपूर इस्तेमाल क या, ये भी विश्व के सामने है, और अगर हम डिफेंस के शुậbelt में देखिये हैं, तो भारत ने इंडिजनेस टिकनॉलोजी के जरिये, और इस्तेमाल के जरिये भारत ने जो अपनी इंडिजनेस टिकनॉलोजी तयार किया है, ये तमाम चीज्व भरत को विश्व में एक की रूल में खासकर वाइस अप साउर्ड की रूल में भारत को देखा जा सकता है। बनाना चाहता है और युवेयस अपनी तरह से भारत को एक एहम पार्टनर मानता है इकनामिक शेतर में या फिर डिफेंच शेतर में तो हर एरिया में हर शेतर में हर टेक्टर में थारत ने किसी नगती तरह से एक लीडर्शिप के कई उदाहरन आगे रखे हैं और जीसे कि पिछली बार मंचपर, शिमोगा में करनाटे के पूर मख्य मंत्री बीयस एडूरपा ने कहा कि पुर्धान मंत्री नरेंद्र मोदी का नेत्रत वो ना किवल देश में बलके विश्व में सरहा जाता है और उन्होंने कुवेंपो करनाटे के राष्टा कभी कविताओं से उन्होंने कुछ उदाहरशन दिया और कहा कि जो कविश्व मानव की बात करते थे आज हो विश्व मानव कैई नेताओं के सामने प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी के रूप में नजर आते हैं तो ऐसे में भारत एक leadership का role धारन करते हुए development के पज़ पर, development के express way पर आगे बढ़ रहा है और भारत का जो vision है, पृधार मांतिर नरिंद्र मोदी का जो vision है, ये एक उधारन है और G20 की अधर्शिता इस वक्त भारत के पास है, तो ऐसे में भारत के लिए ये एहम बन जाता है कि भारत अपने देश के लोगों को empower करने के साथ-साथ कैसे global south की एक voice बने और global south के अलग-अलग शेत्रों में भारत अपनी best practices का प्रदर्शन भी करे किस तरह से भारत आज तमाम एक शेत्रों में अपनी मौजूद की दर्च करा रहा है किस तरह से एक नेत्रद्व की भूमिका में यहां पर निकल कर आ रहा है उसकी बानगी हम यहां साफ देख सकते हैं और प्रधान मंत्री आज करनाटक के दौरे पर है मांडिया में पी-म का रोड शो हुआ पहले और उसके बाद यहां पर एक प्रदर्शनी का अवलोकन करने पहुँचे हैं प्रधान मंत्री आईशा हम देख सकते हैं तस्पीरों में किस तरह से यहां पर कैसे इन पूरे जो परियोजना हैं कैसे उनकी अधार्शला रखी गई कैसे उनको मूर्थ रूप दिया गया उसकी एक जलक यहां पर प्रधान मंत्री देख रहे हैं उस पूरे प्रजेक्ट की जी बिल्कुल इस प्रधाश्री में बहुत ही दिल्सित प्री-डाइमेशनल मॉडल्स रखे गये हैं पैंगलोर मैसूर एक्ष्पेस हो गये और उन्हें केंद्री मंत्री नितिन गटकरी इस उबरू करा रहे हैं पता रहे हैं कि कैसे यह प्रजेक्ट शुरू से लेकर उसक अंतिम पड़ाव तक इसको लागू किया गया तेकि यह मंत्री नितिन गटकरी लगातार इस प्रजेक्ट को मॉनिटर करते हैं हर छे महिने बैंगलोर मैसूर पहुशते थे और हर बार वो हेलिकॉप्टर के जरिए इसका जाइजा लेते रहे और इस रोड में जो फीडबै कि राए को उनोंने शामिल किया तो यही इस वक्त प्रजानमंत्री नरेंदर मोदी इस प्रजर्शनी का जाएजा ले रहे हैं और अलग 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 दिशाओं में जो रोड की डाइवर्शिंद हैं वो तमाम चीजें ट्री डाइमेंशनल प्रजेक्ट के तहर्ट मॉडल के बनने के बार कैसे इस शेतर को खासकर ओल्ड मैसूर शेतर को विकास की गती मिल रही है और कैसे बैंगलोर मैसूर एक्सप्रेस वे पर विकास भी एक तेज़ गती के साथ आगे बढ़ेगा बिल्कुल कैसे एक विकास गदी के साथ यहां आगे बढ़ती नज़र आ रहे हैं तमाम परियोजना हैं और यह बहुत-बहुत वपूर्ण होता है जब किसी भी परियोजना की शिलान्यास किया जाता है किसी परियोजना की शुरुवात की जाती है तो हमने इतिहास देखा है पिशले एक दश्क में कि कैसे रिकॉर्ड टाइम में रिकॉर्ड समय में उन परियोजना को पूरा किया जा रहा है यहां जबाब देही तै हो रही है लगातार मॉनिटरिंग हो रही है उसकी गुणवत्ता पर ध्यान देते हुए कैसे अगर कोई वादा किया जा रहा है शि में किया गया और आज हम इसको देख रहे हैं? में किया गया और आज हम इसको देख रहे हैं? में किया गया और आज हम इसको देख रहे हैं? में किया गया और आज हम इसको देख रहे हैं? में सबके वीकेंड प्लान्स बनने शुरू हो गएं कि किस तरह से अब आप टूरिजम बढ़ेगा तो इस पूरे वहां पे भी लोगों में काफी जोश और उत्सा होगा इस हाइवे पर निकल जाने क्या? जी पिल्कुल क्यूंकि इस हाइवे पर एक तो स्पीड है जो युवाओं के लिए जाहिर है उन्हें बहुत अहम अहमेत है उनके लिए क्यूंकि इस रोट पर हंड़ेट किलोमेटर पर्थी गंटे की रफ्तार से जाने की इजाज़त है लेकिन सुरक्षा भी काफी अहमें कि नाशनल हाइवे अथारिटी आफ इंडिया ने अब इस हाइवे पर CCTV चामरा और इंटरनेट आफ तिंक्स के जरिए इस रोट को स्पीड भी मॉनिटर करने का फैसला किया है तो